नमस्ते, मेरा नाम प्रिया है और आप सबका स्वागत है make recipes better में। तो चलिए आज बनाना सीखते हैं mango kulfi. Mango kulfi बनाने के लिए हमें चाहिए सिर्फ तीन इंग्रेडिएंट्स। ये बहुत ही इजी है और बहुत टेस्टी लगता है खाने में। तो चलिए शुरुआत करते हैं। इसे बनाने के लिए हमें चाहिए पाँच चम्मच कंडेंस्ड मिल्क यानी मिल्क मेड, आठ दस काजू और एक आम जिसे मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। अब सबसे पहले हमें आम को एक कंटेनर में डाल के इसे पीस लेना है। ये बहुत झटपट रेसिपी है, आप लोग इसे ज़रूर ट्राई करिए। देखिए इसे मैंने पीस लिया है। चलिए अब इसमें मिल्क मेड डाल देते हैं। अगर आप ये वीडियो मेरा पहली बार देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आपको ऐसे ही कुछ इंटरेस्टिंग रेसिपीज़ देखने को मिलेंगी। इसमें कंडेंस्ड मिल्क डाल दें पाँच छः चम्मच। अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद है तो आप ज़्यादा डाल दें। मैं अपने चैनल में ऐसे ही कुछ इंटरेस्टिंग रेसिपीज़ डालती रहती हूँ, आप सबको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। अब इसमें हम लोग काजू ऐड कर देते हैं। अब इसको एक बार और चला लेते हैं मिक्सी में। इसको एक बार अच्छे से ब्लेंड कर लें फिर से। देखिए, आपको ज़्यादा मीठा पसंद है तो इसमें कंडेंस्ड मिल्क और डाल दें। वो ना मीठा होता है पहले से, उसमें चीनी होती है, इसलिए मैंने इसमें चीनी ऐड नहीं की है। और इसे आप कुल्फ़ी मेकर में डाल देते हैं। अगर आपके पास ये कुल्फ़ी मेकर नहीं है तो आप इसको किसी भी चीज़ में जमा सकते हैं। अब इसे चार पाँच घंटे के लिए फ्रिज में रख चार पाँच घंटे बाद देखिए कुल्फ़ी बन के रेडी हो गई है और कितनी यमी लग रही है। अब कुल्फ़ी को फ्रिज से निकालने के बाद 10 मिनट बाद इसे निकालें ताकि ये आराम से निकल जाए। इसे सर्व कर देते हैं अब। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो लाइक ज़रूर करिए। आप सबका धन्यवाद मेरे वीडियो को इतना पसंद करने के लिए, लाइक करने के लिए। चलिए हम सब फिर मिलेंगे कुछ नई रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।